हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक जिंक टैबलेट का रिव्यू लेकर आया हूँ। दोस्तों, मैं इस रिव्यू में आपको बताऊंगा कि इस जिंक टैबलेट का क्या फ़ायदा है और इसका क्या साइड इफेक्ट है। ऐसी सारी जानकारी आपको मैं इस वीडियो में दूंगा। दोस्तों, मेरा नाम है देवराज रॉय और आप देख रहे हो Allin1medicine channel. दोस्तों, मैं एक फार्मासिस्ट हूँ और मेरी हर समय ये कोशिश रहती है कि मैं आप लोगों के लिए अच्छी से अच्छा मेडिसिन की रिव्यू आपको देता रहूँ और बताते रहूँ क्या है इसके फ़ायदे और किन चीज़ों में आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसी बात पर हम जिनकोनिया फिफ्टी एम जी टैबलेट्स का रिव्यू स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, मेरे हाथ में जो टैबलेट्स है, इस टैबलेट्स का नाम है जिनकोनिया फिफ्टी एम जी। अगर इसके हम सॉल्ट की बात करें तो इसमें Zinc Acetate पचास एम जी आपको देखने को मिल रहा होगा। अगर हम बात करें इसकी कंपनी के बारे में तो इसकी कंपनी, इसको जो बनाने वाली कंपनी है वो Zuventus health care private limited द्वारा बनाया गया है। दोस्तों, आपको मार्केट में जिंक टैबलेट बनाने वाली बहुत सारी कंपनियां मिलेंगी, जिसमें से एक कंपनी जो इस टाइम मेरे पास अवेलेबल है वो है Zuventus health care private limited. अगर हम दोस्तों बात करें इसके एमआरपी के बारे में तो ये पचपन रुपये और टैक्स के साथ आपको किसी भी मेडिकल स्टोर या ऑनलाइन स्टोर पर भी आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो हम बात करते हैं कि जिंक टैबलेट क्यों है ज़रूरी मनुष्य के बॉडी के लिए। तो दोस्तों, जिंक एक ऐसा धातु है जो मनुष्य के शरीर को स्वस्थ रखता है और इसके कई सारे लाभ हैं। अक्सर आपने देखा होगा कि हमारे जब खेतों में स्प्रे वगैरह किया जाता है तो उसमें जिंक से संबंधित सारी चीज़ों का प्रयोग किया जाता है, स्प्रे या दवाई वगैरह। क्योंकि दोस्तों, जिंक एक ऐसा धातु है कि इसका यूज़ करने से उसके मनुष्य अगर इसका यूज़ करता है तो मनुष्य के शरीर में जो टिश्यू होते हैं, टिश्यू को बिल्कुल स्वस्थ कर देता है और डैमेज टिश्यू को रिपेयर करता है। जिंक की कमी से क्या लक्षण होते हैं वो मैं आपको बता दूं। अगर मनुष्य के शरीर में जिंक की कमी है तो दोस्तों उससे आपके शरीर पे जो स्कैल्प होते हैं वो सूखापन यानी रूखापन जैसा दिखाई देगा। आपकी हेयर भी फॉलिंग, हेयर फॉलिंग की प्रॉब्लम भी आपको हो सकती है और हेयर की जो ग्रोथ होती है उसमें भी आपको कमी देखने को मिलेगा। ग्रोथ की जो लंबाई होती है वो बहुत जल्दी घटने, घटने के स्तर पर आ जाता है और उसके लंबा होने का जो प्रोसेस होता है वो रुक जाता है। तो ये सब मनुष्य के शरीर में जिंक की कमी से होता है। अगर मनुष्य के शरीर में जिंक की मात्रा कम है तो दोस्तों उससे आपकी स्किन पर एक्ने पिंपल जैसी समस्या एवं फोड़ा फुंसी अगर आपके बॉडी पर हो जाते हैं तो उसको सूखने में भी काफ़ी समय लग जाता है। अगर ऐसी समस्या आपकी बॉडी में है तो आप समझ लीजिएगा कि आपको जिंक जैसी धातु की आवश्यकता है। आप ऐसी चीज़ों का यूज़ करें जिसमें आपको जिंक अधिक से अधिक मात्रा में मिले। अगर आप ऐसे प्रोडक्ट का यूज़ नहीं कर पाते हैं या घर में जैसे जिंक से संबंधित जो फूड्स वगैरह होते हैं हमें उसको समय पर अधिक मात्रा में लेना चाहिए। तो अगर वो इस चीज़ से भी आपको जिंक की मात्रा पूरा नहीं मिल पा रहा है तो दोस्तों आप जो है जिंकोनिया टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं। इसकी कई सारी ब्रांड मार्केट में अवेलेबल है। दोस्तों, अगर कोई महिला इस या टैबलेट्स को यूज़ करना चाहते हैं तो ध्यान रखें कि प्रेगनेंसी में भी हमें जिंक जैसे धातु का सेवन करना अति आवश्यक होता है। ये इसको आप मार्केट में बीस एम जी में भी ले सकते हैं और दस एमजी में भी आप इसका ले सकते हैं। एक मनुष्य को प्रतिदिन बीस एमजी जिंक जो बॉडी में एब्जॉर्ब होना चाहिए, तभी आपका बॉडी स्वस्थ रहेगा और आपके टिश्यू बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे। अगर आपके टिश्यू ठीक रहेंगे तो आपकी हेयर ग्रोथ बढ़ती रहेगी, आपकी सुंदरता जो बॉडी पे है वो आती रहेगी और आपको हेयर फॉल जैसी प्रॉब्लम्स का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों मैं यही रिकमेंड करूंगा कि जिंक टैबलेट का ये काम है और जिंक हमारे शरीर के लिए बहुत ही अति आवश्यक लाभदायक है, इसलिए जिंक टैबलेट का समय समय पर यूज़ करते रहना चाहिए। और जिंक टैबलेट का यूज़ करने से पहले मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि आप अपना एक बार जिंक की जांच जरूर कराएं बॉडी में ब्लड सैंपल से, ताकि पता चल सके आपकी आपकी बॉडी में कितनी परसेंट जिंक है। तो दोस्तों बस वीडियो यहाँ तक ही। अब उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो समझ में आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो आपको समझ में नहीं आई तो मुझे कमेंट्स करके जरूर बताएं। किसी तरह की आपको जानकारी चाहिए हो तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं, मैं आपको उसकी रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए मेरे चैनल पर। दोस्तों मेरा नाम है देवराज रॉय, आप देख रहे हैं Allin1medicine channel. Thanks for watching, love you all, जय हिंद, जय हिंद, वंदे मातरम।